kark rashi जो चंद्रमा के द्वारा रूल होती है और देवगुरु बृहस्पति के मित्र की राशि है और देवगुरु बृहस्पति का ही राशि परिवर्तन होगा 22 अप्रैल 2023 को और गुरुदेव यहाँ एक नंबर में आ जाएंगे। ये कुंडली 22 अप्रैल की ही आपके सामने डिस्प्ले में लगी हुई है। गुरुदेव का यहाँ आना, कर्म भाव पर आना, इसके कर्म की गति के दृष्टिकोण से बहुत ही शुभ मायने बनते हुए नजर आ रहे हैं। राहु भी दिखाई दे रहे होंगे तो एक चंडाल दोष भी बनेगा, सूर्य बुध भी दिखाई दे रहे होंगे, ये तो चलो आगे बढ़ जाएंगे। क्या होगा फल? और एक दृष्टि ऐसी जबरदस्त पड़ रही है ना देवगुरु बृहस्पति की 22 अप्रैल के बाद में, इस दृष्टि से धन धान्य की वृद्धि होगी, इस दृष्टि से जीवन मौज में आएगा, इस दृष्टि से एक सुकून प्राप्त होगा, इस दृष्टि से आपको शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। कौन सी रहेगी उससे भी अभी पर्दा उठाऊंगा। वीडियो बीच में छोड़ के मत जाना, अपना ही नुकसान कर बैठोगे। आप ही के लिए तो बना रहा हूं, किसी और के लिए थोड़ी बना रहा हूं। इतनी तप और तपस्या करता हूं, मैं कंटेंट लिखता हूं, मैटर लिखता हूं, आपके बीच लेकर के आता हूं, तो सुन लो ना यार, क्या चला जाएगा। और लोगों तक पहुंचा दो मेरी आवाज़ को, पुण्य के भागी बनो। दोस्तों सबसे पहले तो प्रणाम करता हूं, स्वीकार कर लीजिए। हमारे YouTube चैनल पर, हमारे Facebook पेज पर और हमारे Instagram से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। देवगुरु बृहस्पति, इनका महत्वपूर्ण फल, और फल कब? 22 अप्रैल 2023 से लेकर के और 1 मई 2024 तक देवगुरु बृहस्पति मेष राशि में रहेंगे। मेष राशि जो कि मंगल की राशि है, मंगल के घर में आके देवगुरु बृहस्पति को ताकत मिलती है, काफी ज्यादा साहस पराक्रम मिलता है। देवगुरु बृहस्पति का एक महत्वपूर्ण घर है, इस घर के अंदर यहां पर आ जाएंगे। दोस्तों इतना ही नहीं, अब यहां पर किस प्रकार से रिजल्ट मिलेगा और एक महीना ऐसा रहेगा जो भी आप नोट कर लो, बहुत जरूरी है नोट करना, क्योंकि दिनांक 14 मई 2023 को देवगुरु बृहस्पति ये गोचर करेंगे। ये 14 मई 2023 से लेकर के और 15 जून 2023 तक का जो ये समय रहेगा, एक महीना विशेष सावधानी वाला रहेगा, विशेष ध्यान बरतने वाला रहेगा, क्योंकि इस एक महीने में कुछ ऐसी घटनाएं घटित हो सकती हैं जो, जो जिनके लिए आपको पहले से प्रिपेयर या मेंटली प्रिपेयर होना जरूरी है। इसके अलावा बहुत अच्छे फल भी हैं। क्या फल हैं उनसे पर्दा उठाता हूं, इसलिए कागज कलम लेके रख लो, महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आपको बताना चाहता हूं कर्क राशि के दर्शकों, आप इस कुंडली के माध्यम से समझ सकते हैं कर्म भाव है, इसमें यहाँ पर देवगुरु का रहना होगा और पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। अब डिस्कशन कुछ नहीं होगा, जो होना था डिस्कशन वो अब कर लिया मैंने। सबसे पहला पॉइंट रहेगा, संघर्ष बढ़ेगा, कठिनाइयां भी आएंगी, पर आपकी आय नहीं टूटेगी। यानी कि संघर्ष व कठिनाइयों के बाद गुजारे योग्य आय के जो संसाधन हैं वह आपको प्राप्त होते रहेंगे।
दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट, तनाव और रोग का भय आपके जीवन में बनेगा। स्वास्थ्य का इसलिए विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ेगा, बहुत ज्यादा चिंताएं नहीं करनी है। तीसरा महत्वपूर्ण पॉइंट रहेगा आपके लिए उच्च अभिलाषी, आपकी प्रसिद्धि, आपका पराक्रम, आपका यश, आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा, आपकी वाक शक्ति, ये सारी की सारी इस तीसरे पॉइंट में मुझे बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो मैं क्यों ना बोलूं आपके लिए, क्योंकि गुरुदेव खुद चाहते हैं आपको ये सब चीजें देना, तो क्यों आप ना प्राप्त करें, कारण तो होना कोई। इसलिए गुरुदेव का आशीर्वाद बनाए रखने के लिए गुरु की पूजा जरूर करिएगा, पीले, येलो, ऑरेंज रंग के वस्त्र जरूर पहनिएगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूं। चौथा महत्वपूर्ण पॉइंट, पारिवारिक सुख बढ़ेगा। क्या नहीं चाहते पारिवारिक सुख बढ़े? क्या नहीं चाहते परिवार में अशांति रहे? ऐसे लाखों परिवार इस देश के अंदर हैं, करोड़ों परिवार हैं जिनके पास सब कुछ है पर पारिवारिक अशांति है। अगर आप kark rashi के हैं तो अब आपको पूरे एक वर्ष तक पारिवारिक सुख सही और सुख प्राप्त होता हुआ नजर आ रहा है। यह एक साल तक घर में सुख शांति बनी रहेगी, ऐसा चौथा पॉइंट आपका कहता है। पांचवें पॉइंट में एक चीज का लेकर के चिंता जरूर है और वो है माता के सुख में कमी होना, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति यहां रहेंगे एक नंबर में, दिखाई भी दे रहे हैं आपको बैठे हुए और सीधा सप्तम दृष्टि से तुला राशि को देख रहे हैं, शत्रु राशि को देख रहे हैं और इस घर में केतु बैठा है। मां के सुख में कमी कर देंगे, माता के साथ जो स्नेह प्रेम है उसमें आप कमी महसूस करेंगे, उनके साथ कम बनेगी, ऐसा आपकी कुंडली कहती है। जी हां दोस्तों, छठा जो महत्वपूर्ण पॉइंट रहेगा वो ये है कि भूमि मकान से संबंधित जो लोग कार्य करते हैं या जिनके पहले से ही प्रोजेक्ट बड़े-बड़े चल रहे हैं, उनके कार्यों में रुकावटें आएंगी, उनको राजनीति के क्षेत्र में भी रुकावटें आएंगी, उनको भूमि सवारी सुख में भी कमी देखने को मिलेगी, ऐसा आपकी पत्री छठे पॉइंट में इशारा करती हुई नजर आ रही है। सातवां महत्वपूर्ण पॉइंट, आपका रहन सहन बढ़ जाएगा, उच्च स्तर का हो जाएगा, उच्च लोग, स्तरीय लोग आपके संपर्क में जुड़ जाएंगे, आपको एक नया ऊर्जा का संचार महसूस होगा अपने शरीर के अंदर, यह मैं आपसे कहूंगा। आठवां जो पॉइंट रहेगा वो महत्वपूर्ण है क्योंकि व्यय अधिक होंगे, पैसा भी खर्च होगा। अब जब रहन सहन बढ़ेगा, ये सब चीजें आएंगी तो स्वाभाविक सी बात है कि पैसा तो खर्च होगा ही। धार्मिक जीवन में भी रुचि बढ़ेगी, ये आठवां पॉइंट ऐसा भी यहां पर इशारा कर रहा है। दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति की एक पांचवी दृष्टि ऐसी है नौवे पॉइंट में जो पैसे के घर पे जा रही है, जो परिवार के घर पे जा रही है, जो अन्न धन के घर पे आ रही है, धन के संग्रह के घर पर आ रही है, स्वर संगीत कला विद्वानता के घर पर आ रही है, अर्जित धन के घर पर आ रही है, बहुत अच्छी है ये दृष्टि। इस दृष्टि में आपको काफी लाभ प्राप्त हो जाएंगे। अब आप समझिए कि वो एक महीना जो मैंने आपको बताया कि आखिर इसमें होगा क्या, आखिर क्यों मुझे इस एक महीने का विशेष रूप से आपको वीडियो की शुरुआत में डिस्कशन करना पड़ा कि 14 मई को देवगुरु बृहस्पति रहेंगे पंद्रह पाँच डिग्री के, पाँच फाइव, और राहु रहेंगे 8 डिग्री के। 4 डिग्री का फासला रहेगा, तो ऐसे समझ लीजिए एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं। दो दुश्मन, दो दोस्त अगर एक दूसरे के आमने सामने हो तो एक दूसरे से गले भी मिल सकते हैं, एक दूसरे को ईजिली पकड़ सकते हैं, और अगर 10 15 20 डिग्री फिट पर हो तो नहीं पकड़ सकते। तो ऐसे ही जब ये गुरु और राहु जब आमने सामने होंगे ना बिल्कुल, तो तनाव बनेगा, चिंता भी बनेगी, ये गुरु राहु का चंडाल दोष भी एक्टिवेट होगा और इसके कोई दुष्प्रभाव रहेंगे। क्या रहेंगे वो तो बताऊंगा अभी, पहले समझ लो। ऐसे ही 15 जून को देवगुरु बृहस्पति रहेंगे 12 डिग्री के और राहु रहेंगे 7 डिग्री के, यानी कि अब ऐसे समझ लो राहु आगे, मतलब राहु से गुरु आगे निकल जाएंगे, तो ये क्रॉस करेंगे ऐसे, एक दूसरे को यूं क्रॉस करेंगे इस तरीके से। तो जब ये क्रॉस करेंगे तो जो 4 5 6 ये जो डिग्रियां होती हैं ये ठीक नहीं होती हैं, इनमें दिक्कतें आती हैं, परेशानियां आती हैं। तो इस एक महीने में आपको क्या ध्यान रखना है, उदासीन प्रवृत्ति बन जाएगी, पारिवारिक कलह बढ़ेगा, किसी निकट बंधु से वैमनस्य हो सकता है आपका, प्रियजनों से दूर आपको होना पड़ सकता है, धन की हानि या कोई चोरी का योग बन सकता है, गुप्त शत्रुओं का भय यहाँ पर बढ़ सकता है, कोई उदार विकार हो सकते हैं, कोई गुप्त रोग हो सकते हैं, माता के पिता के सुख में कमी हो सकती है, शारीरिक कष्ट उनको बढ़ सकता है, व्यर्थ की दौड़ भाग ऐसा आपका योग दिखाई देता है, इसलिए आपको अलर्ट रहना पड़ेगा और सावधानी बरतनी होगी। 22 अप्रैल 2023 से लेकर के और 1 मई 2024 तक देवगुरु इस राशि में रहेंगे मेष में, और जैसे ही 30 अक्टूबर को राहु इस राशि को छोड़ देंगे, यहाँ मेष से निकल के इधर 12 नंबर में आ जाएंगे, तो गुरु का एक छत्र राज चलेगा, फिर अकेले रिजल्ट देंगे। तो 30 अक्टूबर से और 1 मई 2024 तक आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट देवगुरु के द्वारा प्राप्त होगा। आप भी कुंडली बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ, व्रत लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में उपस्थित होऊंगा। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।